Hello dear students, welcome to Sambhav digital classes. आज अपन शुरुआत करने जा रहे हैं First Year मैकेनिक्स के अंदर यूनिट सेकंड चैप्टर 6 दृढ़ पिंड गतिकी, रिजिड बॉडी डायनेमिक्स। बेसिकली जैसे अपन बात की रिजिड बॉडी, रिजिड बॉडी क्या होती है? वह एक मतलब ऐसा पिंड या ऐसी बॉडी, ठीक है, जिसमें दो पार्टिकल्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो कभी चेंज ना हो। जैसे अपने पास पत्थर होता है, ठीक है, अगर अपन पत्थर में दो पार्टिकल्स के बीच की डिस्टेंस माने तो वो ऑलवेज क्या रहती है, वो कांस्टेंट रहती है, चाहे पार्टिकल किसी भी टाइप की मोशन करे, उसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। उसको अपन क्या कहेंगे, रिजिड बॉडी कहेंगे। लोग प्रेस कंप्रेस नहीं हो, जैसे रबर होता है अपने पास, रबर को अपन कंप्रेस करेंगे तो उनकी उसमें कितनी भी दो पार्टिकल्स के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो चेंज हो जाएगी। बट रिजिड बॉडी में ऐसा नहीं होगा, पत्थर को आप कंप्रेस नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो अगर वो कंप्रेस टूट जाएगा एक तरह से तो वो रिजिड बॉडी काय का हुआ। तो अगर अपन रिजिड बॉडी की बात करेंगे तो उसमें दो पार्टिकल्स किन्हीं भी दो पॉइंट है उनके बीच की डिस्टेंस ऑलवेज क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, ठीक है, चाहे वो रोटेट रोटेट करे, चाहे ट्रांसलेट करे, किसी भी टाइप की वो मोशन करे। अब यहाँ अपन बात करेंगे बेसिकली ये जो अपना चैप्टर है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जड़त्व आघूर्ण के ऊपर डिपेंड करता है पूरा कंप्लीट चैप्टर, ठीक है। मतलब इसमें अलग अलग बॉडीज के अपन जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे, रिंग का हुआ, डिस्क का हुआ, सिलेंडर का जिसमें खोखला और भरा हुआ सिलेंडर आ गया, या मतलब एनुलर टाइप का आ गया, इसके अलावा गोले का, इन सब का अपन यहाँ पे जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ यहाँ पर दृढ़ पिंड का जड़त्व आघूर्ण तथा परिभ्रमण त्रिज्या, फर्स्ट टॉपिक अपना, दृढ़ पिंड का जड़त्व आघूर्ण तथा परिभ्रमण त्रिज्या, ठीक है। अब कैसे जड़त्व आघूर्ण की अपन बात करें, सिंपल सी बात है, जैसे कोई एक्सिस है अपने पास, ये एक रोटेशन एक्सिस है, ठीक है, या ए ओ आर कह दो एक्सिस ऑफ रोटेशन। मान लो कोई एक एम मास का पार्टिकल है, इस एक्सिस से आर डिस्टेंस के ऊपर है, तो उसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जड़त्व आघूर्ण जो होता है ना, वो बेसिकली दिया जाता है I equals to M into R square, मतलब मास इंटू जो रोटेशन एक्सिस है उनके बीच की जो दूरी है उसका स्क्वायर का गुणनफल के बराबर होता है, ये अपने पास होता है, ठीक है। अब मान लो अपने पास कोई एक मतलब बॉडी है, बड़ी बॉडी है जो बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी हुई है, उसकी अगर अपन बात करें, जैसे मान लो एक ये बॉडी है, ये अपने पास इसकी रोटेशन एक्सिस हो गई, एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे पार्टिकल, जैसे एम वन हो गया आर वन डिस्टेंस पर, M two R two, M three R three, ऐसे ही एम एन आर एन, इस तरह से दिया हुआ अपने को, ठीक है। अब इसका अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो इसमें अपन क्या करेंगे, हर एक सिंगल पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे और फिर उसका समेशन कर देंगे। तो वो एक तरह से अपने पास पूरी कंप्लीट बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया को रिप्रेजेंट करेगा, जड़त्व आघूर्ण को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे अपन यहाँ बात करें तो M one R one square, M two R two square plus M N R N square, ये अपने पास आएगा, ठीक है। अगर अपन इसका समेशन के रूप में लिखें तो I equals to summation of I M I R I square, ये अपने पास इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा, जड़त्व आघूर्ण हो जाएगा बॉडी का, ठीक है। अब इसमें एक आता है परिभ्रमण त्रिज्या, रेडियस ऑफ जायरेशन, वो क्या होती है उसको समझो आप। अगर मान लो मैं इस पूरी बॉडी है, जैसे इस पूरी बॉडी का टोटल मास अपने पास क्या दिया हुआ है, कैपिटल एम माना अपन ने, ठीक है। इसको मैं एक इस तरह से मानूं इक्वल कि इस पूरी बॉडी का कहीं ना कहीं पे एक पॉइंट ऐसा होगा जहां पे इसका कंप्लीट मास सेंटर्ड होगा, ठीक है। तो मतलब इसको अपन इस तरह से मान के चलें कि इसका टोटल मास एम मान लो, ठीक है, और वो जो दूरी है एक्सिस से उसको अपन के मान लेते हैं, ठीक है। जहां पे इसका पूरा मास सेंटर्ड है, कोई भी एक पॉइंट होगा यहाँ पर, ठीक है, जैसे ये मान लिया अपन ने, और इसकी जो दूरी हो गई के हो गई, अपने मान के चलते हैं। अगर अपन इस पूरी बॉडी को इस अपने एक सिंगल मास से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इसका अगर अपन मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालें तो अपने पास आता है I equals to M K square. तो यहाँ पे जो के होती है ना, वो इस बेसिकली इसकी रेडियस ऑफ जायरेशन को रिप्रेजेंट करती है। मतलब अलग अलग आप ऐसा समझो बहुत सारी बॉडी है, उनको सबको अपने एक कर दिया, एक करने के बाद अपन वो एक सिंगल पार्टिकल पॉइंट बन गया, उस पॉइंट जहाँ पे वो सेंटर्ड होगा उसका मास, उसके एक्सिस ऑफ रोटेशन से अपन डिस्टेंस देख लेंगे और जो डिस्टेंस कहलाएगी वो इसकी रेडियस ऑफ जायरेशन कहलाएगी, ठीक है। जैसे नंबर एक हो गया, ये नंबर दो हो गया। अब इक्वेशन वन और टू को अगर अपन इक्वली पुट करें, ठीक है, तो अपने पास क्या आ जाएगा, M K square equals to summation of I M I R I square. तो यहाँ से के का वैल्यू अपने पास होता है summation of I M I R I square upon M का अंडर रूट। ये बेसिकली इसकी रेडियस ऑफ जायरेशन को, रेडियस ऑफ जायरेशन मानी परिभ्रमण त्रिज्या को रिप्रेजेंट करेगी, ठीक है। अब इसमें आगे बढ़ते हैं अपन। अब किन्हीं भी जैसे पार्टिकल्स होते हैं, अब ये तो क्या था, एक डिस्क्रीट बॉडी थी, मतलब पार्टिकल्स बिखरे हुए थे, विविध टाइप की बॉडी थी। अगर मान लो कंटिन्यूअस बॉडी हो, संतत बॉडी हो, तो उस केस में क्या करेंगे अपन, जैसे एक सिंपल सी बात पूछता हूँ आप लोगों से कि जैसे मान लो अपने पास एक तो कंक्रीट का पूरा गटर लगा हुआ है, ठीक है, भरी पड़ी है कंक्रीट, और एक अपने पास स्लैब है, तो अपने पास एक तो समेशन होता है, एक इंटीग्रेशन होता है। तो बेसिकली जो समेशन होता है ना, वो उस कंक्रीट को एक एक को अपन उठाएंगे, उनको गिनेंगे कितनी क्या है, तो वहां पे अपन समेशन यूज करेंगे। लेकिन एक कंटिन्यूअस स्लैब होती है, जिससे अपने पास पट्टी होती है, ठीक है ना, तो उस पट्टी के लिए अपन यूज करते हैं इंटीग्रेशन।
मतलब अगर दो पार्टिकल्स के बीच की दूरी काफी छोटी हो जाएगी ना, तब उस केस में अपन उसको इंटीग्रेशन में कर लेंगे। जैसे ये है आपके पास, ठीक है, आगे इसको तोड़ता हूँ, इसके 5 टुकड़े भी हो सकते हैं, 50 भी हो सकते हैं, 50,000, 50 लाख, 50 करोड़ टुकड़े भी हो सकते हैं। जब इसके 50 करोड़ टुकड़े हो जाएंगे सपोज मान लो, तो हर एक पार्टिकल जो होगा तब उसको अपन गिनने पे आए तब काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो उस केस में अपन क्या करेंगे, इसको अपन समेशन की बजाय इंटीग्रेट करेंगे। तो अगर कंटिन्यूअस सिस्टम होगा ना, तो ये जो पूरी बॉडी होगी इसका अपन समेशन ना करके इसका अपन इंटीग्रेशन करेंगे। तो इंटीग्रेशन में बेसिकली क्या होगा, जो आपका ये, अ, समेशन का साइन है वो इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और अपन छोटा सा एक मास लेंगे डी एम, और उसकी जो दूरी अपन क्या मान लेंगे, आर स्क्वायर। ये बेसिकली कंटिन्यूअस सिस्टम के लिए, अ, आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें अपन आगे बढ़ेंगे। इसमें जड़त्व आघूर्ण जैसे सोल्व करने के लिए दो प्रमेय दी हुई होती है, अपने इलेवेंथ में भी पढ़ा हुआ है। एक तो होती है समांतर अक्षों की प्रमेय, एक होती है समकोणिक अक्ष या लंबवत अक्षों की प्रमेय, ठीक है। तो उसको अपन देखते हैं, इसको नोट कर लो आप लोग फटाफट, हो गया होगा आई थिंक। हाँ देखो अब जड़त्व आघूर्ण प्रमेय, फर्स्ट अपन ले रहे हैं, दो होती है, एक तो हो रही है सम-, समकोणिक या लंबवत अक्षों की प्रमेय और एक होती है समांतर अक्षों की प्रमेय, ठीक है। तो सबसे पहले ले रहा हूं मैं समकोणिक या लंबवत अक्षों की प्रमेय। कैसे क्या है इसको समझो अब आप, ठीक है। जैसे मान लो आपके पास ये हमेशा एक समतल प्लेन लेमिना के लिए ही लागू होती है, मतलब टू डी सिस्टम्स के लिए ही लागू होती है, ठीक है। मतलब applicable only for two D lamina type. Lamina कैसे, सपोज अपने पास एक, अ, प्लेन टू डी सिस्टम है कोई भी, ठीक है। इस टू डी सिस्टम में अपने पास दो एक्सिस है, एक अक्ष एक वाई। इन अक्ष और वाई एक्सिस के सापेक्ष अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्ञात है किसी पार्टिकल का, ठीक है। और अपने को क्या करना है, एक और एक एक्सिस अपने ले लेते हैं जेड एक्सिस, मतलब बाहर की तरफ निकलते हुए, इसके सापेक्ष अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ठीक है। बेसिकली तो मान लो अपने पास कोई पार्टिकल है, एक एम आई मान लो, आई एथ पार्टिकल है अपने पास, ये वाला आई एथ पार्टिकल, अब यहाँ से अगर अपन देखें तो सपोज ये जो दूरी है अपने पास ये वाई एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है, तो इसको अपन क्या मान लेते हैं, वाई एक्सिस के पैरेलल को वाई, जो एक्स एक्सिस के पैरेलल है उसको अपन क्या मान लेते हैं, एक्स, ठीक है। अब मैं, अ, सिंपल सी बात पूछूँ, इस आई वाले पार्टिकल का, इसका सपोज मास एम मान लो एक बार आप, ठीक है, कि जैसे इस एम मास पार्टिकल का अपन एक्स एक्सिस के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालें, ठीक है, तो आई अक्स कितना हो जाएगा, एम मास इंटू जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है उसका स्क्वायर होता है, तो वाई स्क्वायर। अब सपोज वाई एक्सिस के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालें इसके सापेक्ष, तो मास इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है अपने पास, अक्स, तो एम इंटू अक्स स्क्वायर ये अपने पास होगा। अब जेड एक्सिस से मान लो ये जो दूरी है अपन क्या मान लेते हैं, आर मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं अगर जेड एक्सिस के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालूं तो जैसे पार्टिकल ये जेड एक्सिस ऐसे है तो ये लंबवत दूरी आर हो गई एम मास की, ठीक है, तो अपने पास कितना आ जाएगा, एम इंटू आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर अपन वो नियम लगाएँगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएँ, तो जैसे ये अपने पास ये अक्ष है, ये वाई है, तो जो बेसिकली आर स्क्वायर होगा अपने पास वो x square plus Y square होगा, ठीक है। इसको नंबर लगा दो आप वन, इसको लगा दो आप टू, इसको लगा दो आप थ्री, ठीक है। Then अगर अपन यहाँ इक्वेशन थ्री देखें तो इक्वेशन थ्री क्या बन जाएगी अपने पास, I Z equals to M x square plus Y square, ऐसे लिख सकता हूँ इसको मैं, ठीक है। इनको अलग अलग करो तो I Z का वैल्यू कितना हो जाएगा, M Y square plus M Z square, sorry M x square. जो एम वाई स्क्वायर है, ठीक है, वो बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करेगा अपने पास, M Y square I X को, ठीक है, और ये रिप्रेजेंट करेगा आई वाई को। तो अपन क्या देख रहे हैं, I Z equals to I X plus I Y. तो अपन क्या देख रहे हैं कि कोई प्लेन है, प्लेन के अंदर कोई दो लंबवत अक्ष है, अक्ष है, ठीक है। किसी प्लेन के लंबवत अक्ष के सापेक्ष प्लेन का जो जड़त्व आघूर्ण होगा प्लेन में स्थित दो लंबवत अक्षों के जड़त्व आघूर्णों के योग के बराबर होगा, ठीक है। मैं परिभाषा से रिपीट कर रहा हूं, किसी समतल पटल का इसके तल के लंबवत अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण इसके तल में स्थित दो पारस्परिक लंबवत अक्षों के सापेक्ष आघूर्णों के योग के तुल्य होता है, ठीक है। जबकि दोनों लंबवत अक्षों के कटान बिंदु से, मतलब जो ये अक्षिस है, अभिष्ट अक्ष है, वो इन दोनों लंबवत अक्षों के कटान बिंदु से होकर गुजरे। ये अपने पास आ गया जड़त्व आघूर्ण, ठीक है। इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। हो गया होगा। नेक्स्ट है अपने पास समांतर अक्षों की प्रमेय, ठीक है।
समांतर अक्षों की परिमेय, इसमें अपन देखते हैं, ठीक है। देखो बिल्कुल सिंपल सा है, पहले इसका अपन स्टेटमेंट देख लेते हैं। ये अपने पास कोई एक बॉडी है, इसमें एक एक्सिस है ए बी, ठीक है। जो ए बी एक्सिस है वो इसके द्रव्यमान केंद्र से होकर जा रही है, ठीक है। इसे सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, passing through centre of mass, ठीक है। अब मान लो कोई पार्टिकल है पी, एम मास का, इस एम मास का पार्टिकल है, उसका अपने को जड़त्व आघूर्ण निकालना है किसी और एक्सिस के सापेक्ष, रेदर देन कौन सी centre of mass, centre of mass के सापेक्ष नहीं बात कर रहे अपन, किसी और एक्सिस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे सपोज अपने को पास एक एक्सिस है, अक्स वाई एक्सिस है, ठीक है। इस अक्स वाई एक्सिस के सापेक्ष अपने को क्या करना है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो बेसिकली अपने मान के चलते हैं कि जो सेंटर ऑफ मास वाली एक्सिस है, ए बी एक्सिस है, और जो एक्स वाई एक्सिस है, उनकी जो बीच की दूरी है ऊपर मान लेते हैं डी, ठीक है। इसके सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई मान लिया, इसके सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने आई मान लिया, ठीक है। तो अपना जो पैरेलल एक्सिस थ्योरम है उसका स्टेटमेंट क्या कहता है कि इस बॉडी का किसी एक्सिस के सापेक्ष, जैसे आई अक्स वाई के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगा उसके द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के सापेक्ष, मतलब इसका टोटल मास बॉडी का मान लो कैपिटल एम है, द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के सापेक्ष मतलब ए बी के सापेक्ष, प्लस बॉडी का मास इनटू दोनों लंबवत अक्षों के बीच की दूरी के स्क्वायर के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। जैसे मान लो पूरी बॉडी का एम इसके सापेक्ष निकालना है तो अपने क्या होगा, एक पहले अपने इसके सापेक्ष निकालेंगे, इसके सापेक्ष निकालने के बाद में इसका मास इंटू दोनों एक्सिस के जो बीच की लंबवत दूरी है, ठीक है, इसका स्क्वायर का गुणनफल के बराबर होता है। इसको अपन प्रूफ करेंगे, ठीक है। अब प्रूफ देखो कैसे क्या है, जैसे मान लो ओ, ठीक है, मैं बुक के हिसाब से ले लेता हूँ, जी पी क्यू, ये एंगल आप मान लो थीटा, ठीक है। अब सपोज मुझे लिखना है ओ पी स्क्वायर, तो ओ पी स्क्वायर कितना हो जाएगा, O Q plus Q P square, O Q square plus Q P square. O Q को मैं क्या लिख सकता हूं, ओ जी प्लस जी क्यू, ठीक है। तो ओ जी प्लस जी क्यू का होल स्क्वायर और क्यू पी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे ओ पी स्क्वायर को ओपन करो तो O G square G Q square two O G dot G Q plus Q P square. अब एक चीज देखो, जो जी पी स्क्वायर है, चूंकि जो जी पी स्क्वायर है उसको अपन क्या लिख सकते हैं, G Q square plus Q P square, मतलब ये प्लस ये, इसको अपन क्या लिख देंगे, जी पी स्क्वायर। इसके अलावा अगर अपन, अ, जैसे डॉट तो रहने दो, इसका इतना जरूरी नहीं है, अपन डॉट की बात ही नहीं करेंगे, सिंपल मल्टीप्लाई कर लो आप इनको, ठीक है। इसके अलावा जो जी क्यू है उसको अपन क्या लिख सकते हैं, जी पी कॉस थीटा लिख सकते हैं, and G Q equals to G P cos of theta. इसमें वैल्यू पुट करो तो देखो O P square equals to O G square as it is, उसमें कोई चेंज नहीं है, ठीक है। फिर जी क्यू और क्यू पी, ये अपने पास क्या बन गया, G P square plus two O G, G Q की जगह अपन क्या किया, G P cos of theta. ये अपने पास इक्वेशन आई। इस पूरी इक्वेशन को समेशन ऑफ एम आई से गुणा कर दो, ठीक है, multiply by summation of M I, ठीक है। तो समेशन ऑफ एम आई से मल्टीप्लाई करें अपन, तो summation of M I O P square is equals to, ठीक है, ओ जी स्क्वायर है तो summation of I M I O G square, summation of I M I G P square plus two बाहर ले लो, summation of I M I O G G P cos of theta. अब इनकी वैल्यू पुट करते जाओ तो summation of I M I O P square as it is, O G, O G कितना अपने पास, डी, ठीक है, तो summation of I M I D square plus summation of I G P, G P अपने पास ये है, ठीक है, इसको एज इट इज ऐसे कैसे रहने दो, जी पी स्क्वायर, ठीक है, और प्लस यहाँ पे ओ जी की जगह अपन अगेन क्या रख देंगे, डी रख देंगे, तो plus two summation of I M I D G P cos of theta, ठीक है, ये अपने पास आ गया। इसको नोट करो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। हो गया होगा। यहाँ देखो अब जो बेसिकली ये जो क्वांटिटी है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, M I O P square, मतलब इस एम आई का, आई मान लो इसको आई एथ माने अपन, तो एम आई का इस ओ पी इसके सापेक्ष, आई के सापेक्ष, तो ये बेसिकली अपना आई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये डी है ये इंडिपेंडेंट है समेशन पे, इसको अपन बाहर ले सकते हैं, ठीक है। जीपी ये वाली क्वांटिटी क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये वाली क्वांटिटी अगर अपन देखें जीपी मतलब इस एम आई का इस एबीएक्स के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। जैसे इसको अपन ने आई माना है, इसको अपन ने आई नॉट मान लिया और ये हो गया एम डी स्क्वायर, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये जो क्वांटिटी है किसको रिप्रेजेंट करेगी, आई नॉट को। अगेन ये जो डी है ये किस, ये क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, इसको अपन क्या ले सकते हैं, बाहर ले सकते हैं, ठीक है। अब इसमें वैल्यू पुट करो तो ये हो जाएगा आई प्लस डी स्क्वायर बाहर लिया तो समेशन ऑफ एम आई, ठीक है, प्लस यहां अपन देखें तो ये किसको रिप्रेजेंट किया, आई नॉट को, plus two into D summation of I M I G P cos of theta. अब आप ये वाली क्वांटिटी देखो, M I G P cos of theta, cos theta को रहने दो, इसको अगर अपन देखें ये बेसिकली क्या है कि ये द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष आघूर्णों को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ये जो क्वांटिटी है द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष आघूर्ण, जबकि अपने पास समेशन इसकी अगर अपन देखें जनरल बात करें तो summation of I M I R C I ये ऑलवेज अपने पास क्या होता है, जीरो होता है। द्रव्यमान केंद्र की परिभाषा ये कहती है कि किसी बॉडी का जैसे द्रव्यमान केंद्र है तो द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष, ठीक है, अगर अपन मास, पार्टिकल का मास और उनके बीच की दूरी का अपन गुणनफल देखें तो हमेशा क्या आता है, वो जीरो आता है, ठीक है। ये अपने पास द्रव्यमान केंद्र की परिभाषा होती है। जैसे मान लो अपने पास जैसे कोई एक एम वन मान लो, एक अपने पास एम टू मान लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे इसका सेंटर ऑफ मास है, ठीक है। तो बेसिकली अगर ये डिस्टेंस आर वन है, ये डिस्टेंस are to है, जैसे इधर पॉजिटिव मान लें इधर नेगेटिव मान लें अपन, तो इसको हमेशा अपन क्या लिखते हैं, summation of I M I R I बराबर जीरो लिखते हैं। तो बेसिकली आ जाएगा समेशन, समेशन को हटाएं अगर अपन यहाँ से तो M two R two minus M one R one बराबर जीरो या फिर एम वन आर वन बराबर एम टू are to. इसी से अपन ये चेक करते हैं, द्रव्यमान केंद्र की परिभाषा यहीं से आती है और यहीं से फिर इसको अपन सोल्व करते हैं। मान लो इनके बीच की जो टोटल डिस्टेंस है वो आर मान लेते हैं, तो आर बराबर अपने पास क्या जाएगा, R one plus R two आ जाएगा। अब यहाँ से अपन द्रव्यमान केंद्र की सिचुएशन ईजिली निकाल सकते हैं। जैसे अपने को आर वन निकालनी है तो आर वन का वैल्यू अपने पास आएगा M two R upon R M one plus M two, ठीक है, और are to निकालना है अपने को तो M one R upon M one plus M two. ये अपने पास डेफिनेशन होती है। तो अपन क्या कह सकते हैं, जो ये वाली क्वांटिटी होगी, ये वाली क्वांटिटी अपने पास क्या चली जाएगी, जीरो में चली जाएगी, ठीक है। अब जो ये, ये वाली क्वांटिटी है समेशन ऑफ एम आई, वो टोटल मास को रिप्रेजेंट कर रही है, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, कैपिटल एम लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास जो फाइनल रिजल्ट आया अपने पास, तो फाइनल रिजल्ट अपने पास क्या मिला, फाइनल रिजल्ट अपने को मिला I equals to I naught plus M into D square. ये जो आई नॉट है बेसिकली आई एक्स वाई है, ये आई ए बी माने सेंटर ऑफ मास के सापेक्ष है, एम बॉडी का मास हो गया और डी यहाँ पे दोनों एक्सों के बीच की लंबवत दूरी हो गई, ये अपने पास हो गया। ठीक है, अब, अ, ये अपने पास प्रमेय हो गए। अब इसके कुछ अपन एग्जाम्पल्स देखेंगे, मतलब जैसे अलग-अलग जो बॉडीज है उनका निकालेंगे अपन, तो इनको, इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। हो गया होगा आई थिंक। ठीक है, सबसे पहले अपने पास आता है रिंग का वलय का जड़त्व आघूर्ण। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें, ठीक है, जैसे एक वलय है आर त्रिज्या की एम मास की, तो उसका अपने जड़त्व आघूर्ण कितना क्या होगा उसकी अपन बात करें। अब इसमें फर्स्ट लेंगे तल के लंबवत तथा केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के सापेक्ष। देखो एक आर रेडियस की एम मास की रिंग है, अपने को इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के सापेक्ष निकालना है। ठीक है, तो अगर इसका अपन क्रॉस व्यू देखें तो इसका क्रॉस व्यू कुछ इस टाइप का होगा। ये अपने पास रोटेशन एक्सिस हो गई, ठीक है, और ये आर रेडियस की हो गई। तो बेसिकली इसमें अपन क्या करेंगे, इस रिंग को अपन छोटे-छोटे ऐसे अल्पांशों में तोड़ सकते हैं। किसी भी एक अल्पांश है उसको अपन ने क्या मान लिया, इसका मास अपन ने मान लिया डी एम मान लिया। ठीक है, अगर मैं इस डी एम का इसके सापेक्ष डी आई निकालूं, छोटा सा कोई भी एक एलिमेंट ले लो, तो बेसिकली जो डी आई होगा अपने पास मास इंटू इसके बीच की जो लंबवत दूरी है। अब आप एक चीज देखोगे, जितने भी अपन डी एम काटेंगे वो सब के सब आर आर डिस्टेंस के ऊपर होंगे, इसकी रेडियस डिस्टेंस के ऊपर ही होंगे। ठीक है, तो D M into R square अपन ये कह सकते हैं। अब मान लो कंप्लीट रिंग का अपने को निकालना है, ठीक है, जैसे आई रिंग निकालना है अपने को, तो अपन इंटीग्रेशन ऑफ डी आई कर देंगे। इंटीग्रेशन ऑफ डी आई करेंगे तो अपने पास कितना आ जाएगा, D M into R square. यहाँ पे आर स्क्वायर के टर्म कांस्टेंट है और तो इसको बाहर ले लो, D M. Integration of D M किसको रिप्रेजेंट करेगा, वो बेसिकली इस रिंग के टोटल मास को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ से अपन क्या कह सकते हैं, जो अपने पास आई रिंग आएगा वो कितना जाएगा, एम इंटू आर स्क्वायर, ये अपने पास आ गया, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट अपने पास आता है सेकंड केस, अगर अपन ले कि, अ, इसके व्यास के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण, रिंग के व्यास के सापेक्ष, ठीक है, व्यास के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसकी अगर अपन बात करें, इसको गौर से देखना आप अच्छे से। अब इसमें दो व्यास है अपने पास, जैसे ये आई एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस और ये अपने पास हो गया जेड एक्सिस, ठीक है। मान लो इसके सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया I D, Vyas D माने डायमीटर, और इसके सापेक्ष भी अपन ने क्या मान लिया, I D. अपन यहाँ यूज करेंगे लंबवत अक्षों की प्रमेय या समकोणीय अक्षों की प्रमेय, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखूं लंबवत अक्षों की प्रमेय से, ठीक है। हाँ, यहाँ पे जो ये आई रिंग आया ये बेसिकली इसकी जेड अक्ष के सापेक्ष आया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये परपेंडिकुलर अगर अपन इसको यहाँ से कंसिडर करें तो, तो लंबवत अक्षों की प्रमेय क्या कहती है, आई अक्ष plus I Y equals to I Z. अक्ष के सापेक्ष अपन ने माना I D, Y के सापेक्ष भी अपन ने क्या माना I D, क्योंकि दो दो डायमीटर है, कह सकते हो 90 डिग्री पर भी है ये एक दूसरे से, ठीक है। तो इसको अपन क्या लिख देंगे, I D plus I D is equals to I Z कितना है अपने पास, अभी अपन देखा एम आर स्क्वायर, तो I D plus I D two I D, तो यहाँ से I D का वैल्यू कितना हो गया अपने पास डायमीटर के सापेक्ष M R square by two. ये अपने पास इसके व्यास के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण आ गया। अब इसमें अपन बात करेंगे स्पर्श रेखा के सापेक्ष। अब स्पर्श रेखा की बात करें तो दो दो स्पर्श रेखाएं होती है, ठीक है। एक तो अपने पास होती है मतलब तल के लंबवत स्पर्श रेखा, एक तल में स्थित स्पर्श रेखा, इन दोनों के सापेक्ष अपन जड़त्व आघूर्ण निकालें। तो इसको नोट करो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। हो गया होगा, ठीक है। तो इसमें अपन बात करेंगे तल में स्थित स्पर्श रेखा के सापेक्ष।
ठीक है, तो तल में स्थित की बात करें किस तरह से होगी, जैसे समझो ये अपने पास रिंग हो गई और ये स्पर्श रेखा है, ये इसके तल में स्थित है। ठीक है, ये ए बी और ये मान लो आप आई एक्स वाई, ये इनके बीच की दूरी आर हो गई। ठीक है, इस तरह से ये, ये अपना हो गया। तो ये इसके सापेक्ष अपन निकाल रहे हैं, इस तरह से इसके सापेक्ष अपन निकाल रहे हैं। तो बेसिकली मैं यहाँ पे, यहाँ पे प्रमेय लगाऊंगा समांतर अक्षों के ऊपर मैं। ठीक है, मैं यहाँ लिखूं समांतर अक्षों की प्रमेय से। तो समांतर अक्षों की प्रमेय क्या कहती है कि किसी भी एक्सिस के सापेक्ष अपने को जड़त्व आघूर्ण निकालना है, जैसे अपने को आई एक्स वाई निकालना है तो आई एक्स वाई किसके बराबर होगा, एक तो इसके सेंटर ऑफ मास द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के सापेक्ष, तो आई ए बी प्लस इस रिंग का जो द्रव्यमान एम इंटू जो दोनों अपने पास, अपने जो एक्सिस मानी है उनके बीच की दूरी के स्क्वायर के गुणनफल के बराबर होता है। ठीक है, अब यहाँ पे अपन इसको लिखें तो आई एक्स वाई ये बेसिकली किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसके डायमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो डी इक्वल टू अपने पास क्या आ गया आर, तो इसको अपन क्या कर देंगे एम आर स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ अगर अपन देखें तो आई एक्स वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा अपने पास, I X Y equals to I D, I D का वैल्यू अपन जस्ट अभी निकालना है, तो कितना था अपने पास M R square by two plus M R square, तो ये कितना आ जाएगा three by two M R square, ये अपने पास आ जाएगा। नेक्स्ट केस अपने पास आता है इसके अंदर फोर्थ केस कि तल के लंबवत स्पर्श रेखा के सापेक्ष। ठीक है, जैसे ये रिंग हो गई, इसके सापेक्ष निकालना अपने को, या इसका द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष ए बी, ये अपने पास हो गया एक्स वाई। अगेन अपन समांतर अक्षों के प्रमेय ही यूज करेंगे, तो समांतर अक्षों के प्रमेय से आई एक्स वाई कितना हो जाएगा आई ए बी और इनके बीच की distance D equals to R plus M D square. ये क्या है, जेड एक्सिस के सापेक्ष हो गया एक तरह से, तो जेड एक्सिस के सापेक्ष अपने पास कितना आया था M R square plus D equals to अपने पास आर है, तो कितना आ जाएगा I X Y equals to two M into R square, ये अपने पास हो जाएगा इसका जड़त्व आघूर्ण। ठीक है, अब रिंग के बाद अपन बात करेंगे डिस्क की, चकती का, कि चकती का जड़त्व आघूर्ण कितना क्या होता है, तो इसको नोट करो फटाफट आप। ठीक है, हाँ देखो अब चकती का जड़त्व आघूर्ण, फर्स्ट केस वही ले रहे हैं अपन कि, अ, द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली तथा तल के लंबवत अक्ष के सापेक्ष। पहला क्या है, सेंटर ऑफ मास से गुजरने वाली तथा तल के लंबवत अक्ष के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, इसकी अगर अपन बात करें तो डिस्क की बात हो रही है अपने पास। ठीक है, तो डिस्क को अपन किस तरह से कंसिडर करेंगे उसको समझो आप। ये अपने पास डिस्क है, ठीक है, अब डिस्क को मैं छोटी-छोटी रिंग से मिलकर बना हुआ मान सकता हूं। ठीक है, अगर अपन यहां देखें, अ, सपोज इसकी जो टोटल रेडियस अपन ने क्या मान ली, आर। मैंने इसको छोटी-छोटी रिंग से मिलकर बना माना, तो मैंने एक स्मॉल आर रेडियस की रिंग ली और उसकी जो मोटाई थी अपन ने, उसकी जो मोटाई ले ली अपन ने डी आर मान ली अपन ने। ये जो मोटाई है डी आर मान ली। टोटल मास एम है, इसका मास अपन ने मान लिया डी एम मान लिया इसका मास अपन ने। ठीक है, क्योंकि रिंग का अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है तो यहाँ से अपन इसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर अपन यहाँ देखें, अ, सबसे पहले यहाँ पे जो डेंसिटी होगी, मास डेंसिटी, द्रव्यमान घनत्व की अगर अपन यहाँ बात करें तो ये एक, अ, टू डी में है, तो यहाँ पे तीन तरह का द्रव्यमान घनत्व होता है, लैम्डा, सिग्मा और रो। ठीक है, तो यहाँ पे लैम्डा होता है लाइन के लिए, सिग्मा होता है सरफेस के लिए और रो होता है अपने पास आयतन या वॉल्यूम के लिए। यहाँ पे एरिया की बात हो रही है तो मैं यहाँ पे बात करूं मास डेंसिटी। ठीक है, तो मास डेंसिटी सिग्मा कितना हो जाएगा, मास अपॉन एरिया। तो मास कितना है एम और इसका एरिया कितना हो गया अपने पास पाई आर स्क्वायर। ये कांस्टेंट अपन मान के चल रहे हैं, यूनिफॉर्म मान के चल रहे हैं अपन। ठीक है, तो अब मैं इस रिंग का अगर अपन मास निकालें, ठीक है, mass of elemental ring, mass of elemental ring, इसके मास की अगर अपन यहां बात करें डीएम मान लो, तो कितना हो जाएगा सिग्मा इंटू इसका एरिया। तो सिग्मा तो अपने पास कितना है M upon pi R square. अब इसके एरिया की बात करें तो इसका बेसिकली एरिया क्या होगा, इसकी परिधि इंटू इसकी मोटाई। तो इसकी परिधि है, इसकी परिधि कितनी अपने पास है टू पाई आर, मोटाई कितनी होगी डी आर, पाई से पाई कैंसिल आउट करो तो यहां से अपने पास जो डी एम आता है M upon R square into R D R, ये अपने पास आ गया। अब इसका सपोज अपने को इस एक्सिस के सापेक्ष मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेना है, परपेंडिकुलर के सापेक्ष, तो रिंग का अपन देखा एम आर स्क्वायर होता है रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसी तरह से अगर इसका, अ, moment of inertia of elemental ring, जो अपन ने रिंग ली है एलिमेंट वाली, उसका अगर अपन मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखें तो मान लो उसको मैंने डी आई मान लिया, तो बेसिकली कितना हो जाएगा D M into R square. अब डी एम का वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर, तो कितना आ जाएगा two M upon R square R D R into R square, ठीक है। ये बेसिकली अपने पास डी आई का वैल्यू अपने पास कितना आ रहा है two M upon R square R cube D R, ठीक है। अब टोटल निकालना है, आई डिस्क निकालना है अपने को, आई डिस्क निकालना है तो क्या करेंगे, इसका अपन इंटीग्रेशन कर देंगे। इसका इंटीग्रेशन करें तो two M upon R square R cube D R, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर आर तक, टोटल रेडियस तक। तो यहाँ पे ये जो क्वांटिटी है ब्रैकेट वाली ये कांस्टेंट है, इसको ले लो आप इंटीग्रेशन के बाहर। तो two M upon R square को अपन ने बाहर लिया, और जो आर क्यूब है, आर क्यूब के अगर अपन मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें, चलो इसमें एक स्टेप और लिख देते हैं, आर क्यूब डी आर जीरो से लेकर आर, ठीक है। तो बेसिकली अपने पास आता है I disc is equal to two M upon R square into R four upon four, zero से लेकर आर तक, this equals to two M upon R square, limit put कर दो तो आर फोर अपॉन फोर, दो पावर यहाँ पे कट हो जाएगी, टू से फोर टू टाइम्स गया, तो बेसिकली ये अपने पास आता है I disc equals to M R square by two. ये अपने पास आ गया moment of inertia of disc, ठीक है। इसके द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाला, ठीक है, तथा इसके सेंटर के सापेक्ष, ये अपने पास आ गया। अब नेक्स्ट अपने पास आता है इसमें वही बाकी के तीन केस लेंगे अपन, इसके व्यास के सापेक्ष, फिर तल में स्थित स्पर्शरेखा के सापेक्ष, और चौथा अपने पास तल के लंबवत स्पर्शरेखा के सापेक्ष, ठीक है। तो इसको क्लीन कर रहा हूं मैं। तो सेकंड केस अपन ले रहे हैं, जैसे यहीं पे तीन केस कर दूंगा मैं, एक ये लो, ठीक है। तो सेकंड केस अपन कौन सा ले रहे हैं, व्यास के सापेक्ष, ठीक है। तो ये डिस्क हो गई, अक्ष वाई आर रेडियस, इसको अपन ने I D मान लिया, वाई के सापेक्ष अपन ने I D मान लिया। तो अगेन अपन लंबवत अक्षों के प्रमेय यूज करेंगे, ठीक है। ये अपने पास जेड एक्सिस हो गई, तो लंबवत अक्षों के प्रमेय क्या कहती है, I X plus I Y equals to I Z अपने पास, ठीक है। आई एक्स क्या है अपने पास, I D, ये भी क्या है I D, और ये कितना है अपने पास M R square by two. तो यहां से I D का two I D equals to M R square by two. तो यहाँ से I D equal to कितना आ गया, M R square by four. ये अपने पास आ गया डिस्क का व्यास के सापेक्ष। थर्ड केस, थर्ड केस की अगर अपन बात करें तो तल में स्थित स्पर्श रेखा के सापेक्ष। तो तल में स्थित अगर अपने स्पर्श रेखा की बात करें तो इस तरह से देखो, ये अपना ए बी इसके द्रव्यमान केंद्र वाली, ये हो गया अक्स वाई तल में स्थित हो गया, और ये डी हो गया, डी इक्वल टू अपने पास कितना आ जाएगा आर। तो अपने पास, अ, लंब समांतर अक्ष के ऊपर में क्या करती है, जो आई एक्स वाई होगा वो I A B plus M into D square, ये अपने पास होता है, ठीक है। ये एक तरह से जो आई ए बी है ये बेसिकली इसके व्यास के सापेक्ष ही है, तो यहां से आई एक्स वाई कितना हो जाएगा, I A B M R square by four plus M R square, चार एक पाँच, तो आई एक्स वाई कितना हो गया five by four M R square, ठीक है। फोर्थ केस, फोर्थ केस अपने पास कौन सा आ जाएगा कि तल के लंबवत स्पर्श रेखा के सापेक्ष, तल के लंबवत स्पर्श रेखा के सापेक्ष। अगर तल के लंबवत अगर अपन बात करें, ठीक है, तो इस तरह से देखो, ये d इक्वल्स टू आर, ये ए बी और ये हो गया आई एक्स वाई, तो I X Y equals to I A B plus M D square. I A B की बात करें तो आई ए बी बेसिकली इसकी जेड एक्सिस के सापेक्ष हो गई, तो जेड एक्सिस के सापेक्ष अभी अपने पास आया था M R square by two और डी इक्वल्स टू आर, तो M R square, half plus one हो गया अपने पास थ्री बाई टू, तो आई एक्स वाई अपने पास आ गया three by two M R square. ये अपने पास इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफी है। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसमें एनुलर डिस्क की बात करेंगे, इसके बाद में ठोस बेलन और खोखले बेलन की बात करेंगे, ठीक है। चलो थैंक यू।